Hello everyone, last lecture में हमने डिस्कस किया था रफेज के बारे में, बैलेंस डाइट के बारे में, कैलोरीफिक वैल्यू के बारे में क्या होता है वो, और फूड मिसकंसेप्शन जो है हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किए थे। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कुछ फूड एडिटिव्स, फूड एडिटिव्स क्या होते हैं, जंक फूड क्या होता है और कुछ हेल्दी प्रैक्टिसेस जो हैं फूड से रिलेटेड वो हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे फूड एडिटिव्स। फूड जो है एडिटिव ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो हम हमारे फूड आइटम्स में जो भी हमारा फूड है उसके अंदर ऐड करते हैं। क्यों? ताकि उसके जो स्पॉइलेज है उसको हम प्रिवेंट कर सकें, उसका जो हम टेस्ट है उसको इंक्रीज़ कर सकें, उसके कलर को हम थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बना सकें। इसीलिए हम ये जो सारे फूड एडिटिव्स जो हैं वो ऐड करते हैं। अब फूड एडिटिव्स जो हैं वो कलर भी हो सकता है, कोई आ, कोई और दूसरा सब्सटेंस भी हो सकता है। तो आ, सबसे पहले क्यों करेंगे हम add? To prevent spoilage, to increase taste, taste को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ करने के लिए हम कर रहे हैं, कलर के लिए हम वहाँ पर एडिबल जो है वो कलर का एडिशन कर रहे हैं फूड आइटम्स में। तो ये इसीलिए जो है वो एडिटिव्स जो है वो ऐड किए जाते हैं। अब अगर हमें हमारे फूड आइटम को बहुत लंबे टाइम तक अगर उसको प्रिजर्व करके रखना है तो हम उसमें कुछ ऐसे मटेरियल या ऐसे सब्सटेंसेस ऐड करते हैं कि उसकी जो लाइफ है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है, टेस्ट इंक्रीज़ हो जाएगा, उसका कलर चेंज हो जाएगा। तो ये सब हैं, इस सब के लिए हम जो है वो फूड एडिटिव्स जो है ऐड करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आ, हम एसेंस, फ्रूट एसेंस ऐड करते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक फ्लेवरिंग एजेंट, एक नया फ्लेवर देता है खाने को, इसीलिए हम इसको क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। उसके अलावा प्रिजर्वेटिव हम ऐड करते हैं, विनेगर फूड को प्रिजर्व करने के लिए। तो ये कुछ है फ्लेवरिंग एजेंट है, अलग-अलग हम फ्लेवर्स फूड में आ, डालने के लिए हम एसेंस यूज़ करते हैं। किसी भी फूड आइटम को प्रिजर्व करने के लिए हम विनेगर यूज़ कर रहे हैं। कलर देने के लिए उसे हम एडिबल कलर यूज़ करते हैं।
ये सब जो है हम फूड आइटम में जो है वो ऐड किए जाते हैं। ये क्या करता है, ये सब तो कर रहा है कि वो स्पॉइलेज को उसको रोक रहा है, उसके ख़राब होने से उसको रोक रहा है, टेस्ट भी इंक्रीज़ कर रहा है, लेकिन ये जो है न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है फूड की वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है इन सब की वजह से। इन सबको ऐड करने की वजह से जो है उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज़ होगी। न्यूट्रिशनल वैल्यू डिक्रीजेस। तो ये था फूड एडिटिव। इसी को हम ऐसे सब्सटेंसेस जो हम हमारी फूड आइटम में जो है वो ऐड कर रहे हैं, उसका स्पॉइलेज को रोकने के लिए, टेस्ट को इंक्रीज़ करने के लिए, कलर्स डाल रहे हैं हम उसको, कलरिंग कर रहे हैं। उसके बाद जैसे कुछ एडिटिव्स हैं, फ्रूट एसेंस हैं जो हम as a flavouring agent use करते हैं अलग अलग फ्लेवर डालने के लिए फूड आइटम में, विनेगर यूज़ करते हैं as a preservative, edible colour, अलग अलग कलर देने के लिए फूड आइटम को ये सब यूज़ किए जाते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है जंक फूड। अब जंक फूड जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन है। For example pizza, cold drinks, burger, ये आ, समोसा, ये सब क्या है, ये एक जंक फूड है। इन सबको बोलते हैं जंक फूड क्योंकि इनके अंदर जो न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है वो तो बहुत ज़्यादा कम होती है, कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज़्यादा है। जैसे अगर मैं बात करूँ पिज़्ज़ा, पिज़्ज़ा में बहुत ज़्यादा चीज़ होता है, उसमें बहुत ज़्यादा फैट होगा। अगर हम इसको रेगुलर बेसिस पे कंज्यूम कर रहे हैं, सिर्फ हम फैट ही फैट को कंज्यूम कर रहे हैं, तो ये कौन सी कंडीशन हो जाएगी, क्योंकि इसमें क्या है, फैट्स ज़्यादा है, बाकी के न्यूट्रिशन फैट्स और कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है as compare to protein, vitamin and minerals, other nutrient तो क्या है उसके अंदर एब्सेंट है। अगर हम ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में ले रहे हैं तो क्या हो सकता है उससे, ओबेसिटी, बहुत ज़्यादा बॉडी के अंदर जो है वो फैट डिपॉजिट हो जाएगा। क्योंकि हमने जब पढ़ा था फैट्स या कार्बोहाइड्रेट जब हमने पढ़े थे तो हमारी बॉडी जो है वो इमीडिएट अमाउंट सबसे पहले वो क्या यूज़ करती है, कार्बोहाइड्रेट। उसके बाद कहीं जाकर अगर कार्बोहाइड्रेट की डिफिशियंसी हो रही है तो वो क्या यूज़ करेगी, फैट। अदरवाइज अगर बहुत ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में फैट प्रेजेंट है हमारी बॉडी में तो वो हमारी बॉडी के अलग अलग पार्ट में जाकर जो है बहुत ज़्यादा डिपॉजिट हो जाएगा। अब एक्सेस अमाउंट में जब फैट डिपॉजिट हो गया बॉडी के अंदर तो उस कंडीशन को बोलते हैं ओबेसिटी। अब अगर हम रेगुलर बेसिस पे इन फूड्स को ले रहे हैं तो ये कंडीशन जो है वो जनरेट हो जाएगी। क्योंकि अब अगर हम सिर्फ बर्गर ही खा रहे हैं, सुबह भी बर्गर, शाम को भी बर्गर, नेक्स्ट डे भी बर्गर, हर दिन burger, pizza, samosa, cold drink, chowmein, यही सब हम कंज्यूम कर रहे हैं, तो क्या होगा, और न्यूट्रिएंट्स तो हमें मिल ही नहीं रहे, हमें तो सिर्फ एक ही न्यूट्रिएंट मिल रहा है, ठीक है। तो इस कंडीशन में हमें क्या है, हमारी बॉडी में तो न्यूट्रिएंट्स की क्या होती जा रही है, डिफिशियंसी, तो हमारी बॉडी के लिए हेल्दी नहीं ना इनमें कैल्शियम है, सॉरी ना इनमें मिनरल्स हैं, ना इनमें विटामिन्स हैं, ना इनमें प्रोटीन्स हैं, ना प्रोटीन्स नहीं है तो ग्रोथ कैसे होगी, डैमेज सेल जो है वो रिपेयर कैसे होंगे? अगर मिनरल्स नहीं है, कैल्शियम नहीं है, आयरन नहीं है, तो हमारी बॉडी कैसे नॉर्मल फंक्शन करेगी, नहीं कर सकती। तो अगर हम इसको रेगुलर बेसिस पे लेंगे तो ये सारी जो है कंडीशन हमारी बॉडी में जनरेट होगी। और सबसे पहले क्या होगी, ओबेसिटी। ओबेसिटी बहुत ज़्यादा फैट अक्यूमुलेट हो जाएगा हर जगह जाकर। तो रेगुलर बेसिस पर जो है ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल है अगर हम जंक फूड लेते हैं तो। तो हमें सिर्फ एक प्रॉपर बैलेंस डाइट ही लेना, हाँ बैलेंस डाइट ही लेना चाहिए इंस्टेड ऑफ ये जंक फूड, क्योंकि ये आ, हमें कुछ और तो प्रोवाइड कर ही नहीं रहा है, सिर्फ हमें हमारी बॉडी को जो है वो नुकसान ही हो रहा है। नेक्स्ट जो है कुछ हेल्दी प्रैक्टिसेस हैं, healthy cooking and eating habits या ईटिंग प्रैक्टिसेस। अब बैलेंस डाइट लेना मतलब आ, ऐसा है कि हम एक फूड ले रहे हैं जो उसमें सारे अमाउंट के न्यूट्रिएंट प्रेजेंट है, लेकिन हम उसको किस तरह से ले रहे हैं। एक तो हम कर रहे हैं, हाँ हम बैलेंस डाइट ले रहे हैं, हमने फ्रूट्स लिए, फ्रूट्स को हमने कट किए, उसके बाद हमने उसको वॉश कर दिया। वॉश करने से क्या हुआ, उसमें जो वाटर सॉल्यूबल विटामिन्स थे वो तो सारे क्या हो गए, रिमूव हो गए वहाँ से, तो उसमें विटामिन्स तो बचे ही नहीं। तो ये हमें अवॉइड करना चाहिए। हम बहुत ज़्यादा जो है वेजिटेबल्स को बॉयल करते हैं, बॉयल करने से कुछ उनके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, तो बॉइलिंग की जगह हमें उनको स्टीम करें। स्टीम करने से क्या होगा, जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो रिमूव, वो डिस्ट्रॉय नहीं होंगे, उनका जो वैल्यू है वैसा ही बना रहेगा। तो ये कुछ प्रैक्टिसेस हैं कि हमें क्या करना चाहिए, अवॉइड करो या स्टीम करो vegetables, steam vegetables instead of boiling. बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पर हमें आ, नहीं कुक करना चाहिए, avoid cooking at high temperature. Cooking जो है वो बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे अवॉइड करो। Avoid washing fruits and vegetable after cutting, washing fruits and vegetables after cutting, या हमने उनको पील कर लिया है अगर हमने उनको पील कर लिया, हम उनका हमने जो कवर हटा दिया या हमने उसको उनको काट दिया, उसके बाद जो है अगर हम उसको वॉश कर रहे हैं तो जो वाटर सॉल्यूबल विटामिन है वो तो रिमूव हो जाएँगे। हाई टेम्परेचर पे अगर हम कुक कर रहे हैं तो भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट जो हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाएँगे। उसके बाद हमें जो है वो fruit dessert low instead of fruit desserts instead of cakes and cookies. Fruit dessert हमें लेना चाहिए केक एंड कुकीज़ के बदले में। अगर हमें इनकी जगह हमें जो है वो फ्रूट डेजर्ट कंज्यूम करना चाहिए। अगर हम केक ले रहे हैं तो विथ फ्रूट्स लें, अवॉइड करें क्रीम को, क्योंकि क्रीम क्या अगेन बहुत ज़्यादा फैटी है तो वो फैट जो है हमारी बॉडी में जाके अक्यूमुलेट हो जाएगा, फिर क्या होगा, ओबेसिटी। तो केक जो है वो हमें विथ फ्रूट्स लें इंस्टेड ऑफ क्रीम। तो ये कुछ जो है वो हेल्दी कुकिंग है, हेल्दी प्रैक्टिसेस हैं। क्या हम बोल रहे हैं कि हम बैलेंस डाइट ले रहे हैं लेकिन हम उसको सही तरीके से नहीं ले रहे हैं तो उसका भी हमें कोई जो है बेनिफिट नहीं होगा जब तक हम उसको एक सही तरीके से अगर हम उसको कंज्यूम नहीं करते हैं। हम बैलेंस डाइट में फ्रूट्स ले रहे हैं, उन फ्रूट्स को हम काटने के बाद धो रहे हैं तो कोई मतलब नहीं है, सारे जो है विटामिन्स वो तो रिमूव हो गए। हम वेजिटेबल्स ले रहे हैं अच्छी खासी, अगर हम वेजिटेबल, लेकिन हम उनको बहुत ज़्यादा बॉईल कर रहे हैं, बॉईल करने से क्या हो रहा है, वो सब डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, तो अगर वो न्यूट्रिएंट्स है भी तो भी हमारे किसी काम के नहीं है। अगर हम बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे कुक किए जा रहे हैं तो भी क्या होगा, विटामिन्स मिनरल्स जो प्रोटीन्स है वो क्या हो जाएँगे, डिस्ट्रॉय हो जाएँगे। तो ये कुछ हेल्दी प्रैक्टिसेस हैं कि बैलेंस डाइट के साथ हमें इनको जो है वो फॉलो करना चाहिए। तो आज के लेक्चर में यही था और इसी के साथ जो है वो हमारा चैप्टर भी आज ख़त्म हो गया है, जिसमें हमने डिस्कस किया आज फूड एडिटिव्स क्यों हम ऐड कर रहे हैं, क्योंकि आ, जो है वो फूड का स्पॉइलेज को रोक रहा है, इंक्रीज़ कर रहा है टेस्ट को, कलर के लिए हम फ्रूट एसेंस यूज़ करते हैं, फ्लेवरिंग एजेंट, विनेगर यूज़ कर रहे हैं हम as a preservative, edible colour जो है हम वो यूज़ कर रहे हैं। इससे न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या हो जाती है, फूड की कम हो जाती है। तो हो सके तो हमें इन सबको अवॉइड करना चाहिए, जो नेचुरल है फूड उसी को हमें एज अ नेचुरली उसको कंज्यूम करना चाहिए। फिर है जंक फूड, जैसे pizza, cold drink, burger, samosa, पकोड़े, ये सब क्या होते हैं, जंक फूड है। ये हमें राइट अमाउंट में कोई न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, तो इनको हम क्या बोलते हैं, जंक फूड। अगर हम इनको रेगुलर बेसिस पे ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं, तो उससे क्या हो जाएगी, ओबेसिटी। क्योंकि उनमें क्या होगा, बर्गर है, पिज़्ज़ा है, बहुत ज़्यादा चीज़ होता है, बहुत ज़्यादा फैटी होता है, वो फैट हमारी बॉडी में आके अक्यूमुलेट होगा। तो बैलेंस डाइट जब हम ले रहे हैं, अगर हम एक बैलेंस डाइट को फॉलो कर रहे हैं तो हमें कुछ जो है ये हेल्दी प्रैक्टिसेस हैं, इनको भी हमें फॉलो करना चाहिए। वेजिटेबल को स्टीम करो, कटिंग से पहले या पीलिंग से पहले ही जो है हम फ्रूट्स को या वेजिटेबल को अच्छे से वॉश कर लें, ताकि कट करने के बाद अगर हम उनको वॉश करेंगे तो वो सारे न्यूट्रिएंट्स वहाँ से रिमूव हो जाएँगे, तो वो रिमूव ना हो इस वजह से। हाई टेम्परेचर पे अवॉइड करें, बहुत ज़्यादा हम हाई टेम्परेचर पे कुकिंग कर रहे हैं। और अगर हम फ्रूट डेजर्ट लो, केक कुकीज़ की जगह हमें फ्रूट डेजर्ट लेना चाहिए। अगर केक भी ले रहे हैं तो विथ फ्रूट्स के साथ लो, इंस्टेड ऑफ हम बहुत ज़्यादा क्रीमी बना रहे हैं उसको। तो ये सारी कुछ बेसिक प्रैक्टिसेस हैं जो हमें एक बैलेंस डाइट के साथ फॉलो फॉलो करना चाहिए। तो इस लेक्चर में हमने डिस्कस किया पूरा, हमने देखा फूड क्यों ज़रूरी है हमें फूड, क्योंकि फूड हमें एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है, हमारी बॉडी की ग्रोथ कर रहा है, जो डैमेज सेल्स हैं उनको रिपेयर कर रहा है। फूड में ऐसे ऐसे क्या सब्सटेंस है जो ये सारे फंक्शंस परफॉर्म करते हैं, न्यूट्रिएंट्स। न्यूट्रिएंट्स या ये सारे सब्सटेंस ऐसे सब्सटेंस है जो हमें ग्रोथ भी कर रहे हैं, हमें एनर्जी भी प्रोवाइड कर रहे हैं, हमारे जो डैमेज सेल या टिश्यू हैं उनको भी रिपेयर कर रहे हैं। न्यूट्रिएंट्स को फिर दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया, micro nutrients, macro nutrient. Micro जो स्मॉल क्वांटिटी में रिक्वायर्ड है और मैक्रो जो लार्ज क्वांटिटी में रिक्वायर्ड है। मैक्रो में हमने डिस्कस किया था कार्बोहाइड्रेट्स जो बहुत ज़्यादा as a source of energy हमारी बॉडी उसको यूज़ करती है, इमीडिएट सोर्स ऑफ एनर्जी जो यूज़ करती है। कार्बोहाइड्रेट अलग अलग टाइप के होते हैं, सिंपल भी होते हैं, कॉम्प्लेक्स भी होते हैं। इनका सोर्स हो गया राइस, व्हीट, पोटैटो, ये क्या है इनके सोर्स है कार्बोहाइड्रेट के। नेक्स्ट जो था मैक्रो न्यूट्रिएंट वो था फैट्स। फैट जो है वो भी as a source of energy है। जब हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट की डिफिशियंसी हो जाती है तो हम क्या यूज़ करते हैं, फैट्स यूज़ करते हैं। हमारी बॉडी फैट्स यूज़ करती है तो एज अ जो है वो रिजर्व की तरह एक्ट करता है। उसके बाद वो एज अ इंसुलेटर वो काम करेगा और जितने भी वाइटल ऑर्गन्स हैं हमारी बॉडी में उनको वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। उसके बाद हमने प्रोटीन डिस्कस किए थे। प्रोटीन जो है वो ग्रोथ, हमारी बॉडी की ग्रोथ करते हैं, जो भी सेल डैमेज हो गए उनको रिपेयर करते हैं। वो एक स्मॉल यूनिट से मिलके बने हैं जिनको बोलते हैं हम अमाइनो एसिड। 20 डिफरेंट टाइप्स के अमाइनो एसिड होते हैं जो अलग अलग प्रोटीन्स बनाते हैं। इन 20 अमाइनो एसिड में से 10 अमाइनो एसिड जो है वो हमारी बॉडी में सिंथेसाइज होते हैं, इसीलिए अगर वो हमारी डाइट में प्रेजेंट नहीं है तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो 10 अमाइनो एसिड हमारी बॉडी सिंथेसाइज नहीं कर पाती वो डाइट में होना ज़रूरी है और उसी को हम, उन जो 10 अमाइनो एसिड को हम बोलते हैं असेंशियल अमाइनो एसिड्स। उसके बाद हमने डिस्कस किया था माइक्रो न्यूट्रिएंट, जिसमें हमने देखा विटामिन्स, मिनरल्स, रफेज, ये बहुत ज़्यादा स्मॉल क्वांटिटी में रिक्वायरमेंट होते हैं। विटामिन्स, विटामिन जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हो रही है उसमें वो पार्ट टेक, उसमें वो पार्टिसिपेट करते हैं। विटामिन्स भी दो टाइप के होते हैं, water soluble and fat soluble.
उसके बाद मिनरल्स थे। मिनरल्स जो हैं वो हमारी बॉडी की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए बहुत ज़्यादा असेंशियल है। वो भी दो कैटेगरी में डिवाइड हुए हैं, माइक्रो एंड मैक्रो। माइक्रो जो ज़्यादा क्वांटिटी सॉरी स्मॉल क्वांटिटी में रिक्वायर्ड है, मैक्रो जो ज़्यादा क्वांटिटी में रिक्वायर्ड है। उसके बाद रफेज है। रफेज ऐसा पार्ट होता है जो कोई न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं कर रहा है लेकिन प्रॉपर डाइजेशन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद फिर हमने देखा बैलेंस डाइट क्या होता है, जिसमें सारे न्यूट्रिएंट्स एक प्रॉपर अमाउंट में प्रेजेंट है। उसके बाद हमने फूड फैट देखा, कुछ मिसकंसेप्शन है फूड से रिलेटेड। उसके बाद फूड एडिटिव हमने डिस्कस किए, जंक फूड क्या होता है, कुछ हेल्दी प्रैक्टिसेस जो हमें फॉलो करना चाहिए एक बैलेंस डाइट के साथ। तो आज हमारा ये चैप्टर जो है वो फिनिश हो गया है। Thank you.